ये class उनके लिए काफी important है जो बचे बिहार SST या फिर बिहार सिविट कोड की तैयारी करते हैं ये सारे सवाल जो है GKGSK वो आपके आने वाले सारे exam के लिए काफी helpful होने वाला है तो चले start करते हैं आज के पहले question से और देखते हैं कि हमारा जो पहला सवाल है हुआ क्या कह रहा है हमारा पहला सवाल है कि IPL 2024 season के दौरान कितने match खेले जाने हैं तो IPL के दौरान जो है कितने match खेले जाने option है आपका 50, 60, 74 और 82 तो कितने match खुले जाने आपके तो 74th, option C आपका क्या हो गया, इसका right answer हो गया, यह IPL जो है आपका start कब हुआ था तो 22 March को, और 22 March को जो है बिहार दिवस्त के रूप में भी हम लोग 22 March को जानते हैं, और यह IPL जो है आपका वाख खतम कब होगा, तो यह आपका 29 मई को खतम हो जिसका जो grand finale match होगा, वो आपका कहा होगा, नरेंद्र मोदी स्टेंडियम में जो है, इसका grand finale match होगा, next सवाल है आपका, कि Indian Premier Link, IPL का पहला संसकरन किस वर्थ आयोजित किया गया था, यह IPL जो है सबसे पहली बार किस वर्थ खेला गया था, तो कब खेला गया था यह आपका, 2008 में खेला गया था, कब खेला गया था, 2008 में, तो option C आपका इसका क्या हो गया, और यह 2008 में जो है, कितने दिन तक आयो जित रहा था, तो इस मैच को जो 2008 में 44 दिनों तक आयोजित किया गया था, कितने दिनों तक, 44 दिनों तक जो है, यह मांग, मैच खेला गया था, next सवाल है आपका, कि बेशु का सबसे उंचा जल प्रपात, एंजल जल प्रपात, जो है, किस देश में इस्थित है, option है आपका दचीन अफरीका में, पेरू में, नार्वे में, या फिर वेनेजुएला में, तो बिस्तु का सबसे उंचा जल प्रपात, जो है आपका, वेनेजुएला में इस्थित है, किस देश में इस्थित है, वेनेजुएला में इस्थित है, option D, आपका इसका क्या हो गया राइट आंसर हो गया, अब हम देखेंगे कि दचीन अफरीका की जो राजधानी है वहा कहा है, पेरू की राजधानी, नार्वे की राजधानी और वेनिजवेला की राजधानी, तो देखेंगे कि पहला जो है आपका क्या है, दचीन अफरीका, तो इसकी जो राजधानी है व आपका कहा है? तो Oslo. कहा है? Oslo. एवेनेजुएला की जो हो गई आपका? या हो गई आपका? काराकास. या फिर आप इसको केरेकस भी कह सकते हैं. अब आप लोग के मन में चल रहा होगा कि ये सारे राजधानी और राज जी क्यों बता रहे हैं? या फिर देस और राजधानी क क्यों बता रहे हैं? तो क्योंकि एक्जाम में आपका तो कोई लिमिट नहीं है न कि GKGS से कहां से कोस्टन जो है वह आ सकता है. तो आप लोग अभी एक्जाम का कितने दिन बच गया? अगर जून में देख लेते हैं, एलेक्शन का जो वोटिंग आ जाता है, एलेक्शन रि तो ये तो पॉसेबल है नहीं. तो क्या करना पड़ता है न? जो आप लोग क्या? जो रिवीजन जो होता है न? तो वो रिवीजन करते रहना चाहिए. इसी से आपका रिवीजन हो जाएगा, इससे क्या होगा? आप जो कभी भूल गए होंगे या पढ़े होंगे उसको बार देखना पड़ रहा होगा. इन चारे उप्सेंस होंगे होगा, आपका वो? किलियर हो जाएगा. आप से लगए हम अपने अगले सवाल की और हमारा अगला सवाल है कि कौन सी नदी पर पेरिस सहर से होकर गुजरती है? कौन सी नदी जो है किस सहर से होकर? तो पेरिस सहर से ह वो कर गुजरती है, अब मीन नदी को देखेंगे, तो यह विस्व की सब से लम्बी नदी है, नेक्श देखेंगे हम आपका, कि येलोग स्टोन राष्ट्रिय उदान किस देश में इस्थित है रूस में, कैनेडा में, ब्राजील में या फिर USA में तो यह जो है आपका या उदान जो है आपका कहां है तो यह आपका हो गया USA में कहां हो गया USA में हो गया अब हम देखेंगे कि रूस की जो राजधानी है हुआ आपकी कहा हो गई? मासको. कैनेडा की हो गई आपकी? ओटोवा. ब्राजील की आपकी क्या हो गई? तो ब्राजीलिया. और यूसे की क्या हो गई आपकी? तो वासिंग्टन डीसी. ये सारी क्या हो गई? इन सारे देशों की राजधानी हो ग का कि बिस्तु की सबसे लंबी महादूइपिय परवत स्रिंखला कौन सी है बिस्तु की जो है सबसे लंबी महादूइपिय परवत स्रिंखला हिमाले, एंडीज, रौकी परवत या फिर यूराल परवत तो ऐसा कौन सा है? जो क्या है आपका महदूरिय परवत स्रिंखला है? तो आपका इसका राइट आंसर क्या हो गया? ANDI'S परवत. Option B आपका इसका क्या हो गया? राइट आंसर हो गया. आपका इसे हम अंडियन परवत भी कहते हैं. क्या कहते हैं, एंडियन परवत भी कहते हैं, किसे तो एंडीज परवत को, और रौकी परवत की बात करें हम, तो रौकी परवत की जो सबसे उची चोटी है, सबसे उची है, उसे हम क्या कहते हैं, एलवर्ट कहते हैं, किसे तो रौकी परवत की सबसे उची चोटी को क्या कहते अलबर्ट कहते हैं, next सवाल है हमारा, कि संयुक्त राष्ट के संथापक सदस्य के रूप में कितने देसों ने भाग लिया था, option है आपका 45, 50, 51 या फिर 75, तो कितने देसों ने भाग लिया था आपका, 51 देसों ने भाग लिया था, option C आपका क्या हो गया, इसका right answer हो गया, next स सबसे बड़ा महासागर कौन सा है, हिंद महासागर, प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर और आर्क्टिक महासागर, तो बिस्तु का जो सबसे बड़ा महासागर है, वह आपका कौन सा है, तो वह आपका हो गया, प्रशांत महासागर, next है आपका, कि बिस्तु का सब सबसे छोटा महासागर कौन सा है बड़ा कौन सा हो गया आपका प्रशांत महासागर हो गया तो सबसे छोटा महासागर कौन सा है भारती है प्रशांत अट्लांटिक या फिर आर्कटिक तो कौन है सबसे छोटा महासागर तो वह आपका कौन सा हो गया आर्कटिक महासागर जो ह वह सबसे छोटा महा सागर है, option D आपका इसका क्या हो गया, right answer हो गया, next है आपका कि मृत्सागर किन दो देशों के बीच इस्थित है, मृत्सागर जो है, वह किन दो देशों के बीच इस्थित है, जार्डन और शुडान, जॉर्डन और इस्थित है, तो option B आपका क्या हो गया, इसका right answer हो गया, next सवाल है आपका, कि किस देश ने 1886 में अमेरिका को Statue of Liberty उफार में दी थी, France, Canada, Brazil या फिर England, तो किस ने दी थी, France जो है, वह क्या किया था, 1886 में जो है, अमेरिका को Statue of Liberty का उफार दिया था, किस ने, तो France ने, option A आपका क्या हो गया, इसका right answer हो गया, और 1885 में क्या हुआ था, तो भारतिय राष्ट्रिय कॉंग्रेस की अस्थापना हुई थी, 1885 में किस ने किया था, तो AO Hume ने किस ने किया था, ए हो हुम ने जो है भारतिय राष्ट्रिय कॉंग्रेस की अस्थापना की थी कब तो 1885 इस भी में नेक्स्ट कोस्चन है आपका कि बार्मुंडा ट्राइंगल छेत्र किस महासागर में इस्थित है अटलांटिक महासागर में भारतिय में प्राशांट महासागर में या फिर आर्क्तिक महासागर में तो बार्मुंडा ट्राइंगल जो है आपका वह कहां इस्थित है अटलांटिक महासागर में वह आपका इस्थित है कहां इस्थित है अटलांटिक महासागर में next question है आपका कि किस देश को land of the midnight sun भी कहा जाता है ऐसा कौन सा देश है जिसे क्या कहा जाता है तो land of the midnight sun भी कहा जाता है ग्रिल लेंड, आइसलेंड, आयरलेंड या फिर नार्वे तो किसे कहा जाता है आपको तो नार्वे को कहा जाता है किसे कहा जाता है नार्वे को कहा जाता है option D आपका इसका right answer हो गया नेक्स है कि किस देश को यूरोप का खेल का मैदान कहा जाता है ओंट्रिया को, हॉलेंड को, सुजर्जर्लेंड को या फिर इटली को तो किसे कहा जाता है आपका सुजर्जर्लेंड को जो है वा क्या कहा जाता है तो यूरोप का खेल का मैदान जो है वह सुजर्लेंड को कहा जाता है नेक्स सवाल है हमारा कि किस देश को उगते सूरज की भूमी भी कहा जाता है उगते सूरज की भूमी किस देश को कहा जाता है किस देश को कहा जाता है जापान को न्यूजिलेंड को फिजी को या फिर चीन को तो किसे कहा जाता है जापान को जो है वा उगते सूरज का देश कहा जाता है तो option है आपका क्या होगे इसका right answer होगे और जापान की राजधानी कहा हो गई आपकी तो टोकियो कहा हो गई टोकि जापान की राजधानी हो गई हमारे भारत में जो है किस राज में सबसे पहले सूरज उगता है तो किस राज में उगता है बच्चो अरुनाचल प्रदेश में अरुनाचल प्रदेश में जो है सबसे पहले सूरज उगता है वीडियो अगर आप लोगों को अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद